जी, क्या लगता है, इस बार कमल खेलेगा या कमल नात कमल खेलेगा लाट कमल खेलेगा है कमल खेलाएंगे आप बीजेपी आईंगी और क्यों? बीजेपी यह तो हर बात साल कर दिए हमें तो फिले वादे कर लें तो आज में जवानी से बुढ़ा हो जाता है और वादे कभी होते नहीं पूरे बाजी काई बहुत कम विकास हुआ इस तरफ लेकिन विकास होना चीए यह बात कोई भी पाल्टी आयो लेकिन कॉंग्रेस भी तो बहुत दावे कर रही है ना कि अगर हमाई सरकार बनती है तो हम ऐसा तो बनेगी जमना विजे पी हो या कॉंग्रेस हो मतलब काई मतलब जो प्रगेती से चलना चीए वो नहीं हो पा रहा है तास तो क्या है कि जनता के ओपर है जनता जनादर नहीं यह तो राजनीती है उट कप कड़ बन कोई भरोसा नहीं है अच्छा काम काज़ा है सबी अच्छे काम करें आपने देखा नहीं है अब दो बार बने हैं विजाय को अब तीसी बार बहुत नहीं परिवारतन भी तो जरूरी आप ज़दो यह बाकि फिर बहुत है जो जो करदा है विकास उसको देखेंगे नहीं लोग उन तो विकास करदा बिलुकुल जी क्या लगता है इस बार आपको क्या होगा वो ही है वो ही कौन मोहन यादव क्या खास बात है इसी मोहन यादव में कि भाई मोहन यादव ही इस बार जीतेंगे अब जाते हैं किसी परिशानी को लेका है वह सुनते तो है समस्के तो है वाजी यह लेकिने कांग्रेस की बात करें तो उच्छी होगा, बीजेपी आईगी, बीजेपी होगा, चलिए और भी लोगों से बात करते हैं, जी क्या लगता है आपको इस बार क्या होगा, क्या माहौल है चुनाफ का, बीजेपी आईगी और क्या है, बीजेपी, बीजेपी भाई हम यहां पर लोगों से बात करें, लोग मुद्दा बन सकता है मुद्दा है ना वो तो बनेगा क्यों मुद्दा है सरकार ने महाकार लोग बनाए आपको अच्छा लगा इस चीज़ से उजयन इत्यासिक नगरी में मतलब धार्मिक नगरी में आद बेखती को देखने के लिए जगे तो हुई ना पर्टिव कुलर तीन बार की कांग्रेस सरकार थी कुन सा काम करा उसने आप बता दू लेकिन कांग्रेस भी तो बहुत दावे कर रही है ना कि अगर हमाई सरकार बनती है तो हम ऐसे तो बनने की जमना तो यहां पर हमारे साथ और भी लोग मौजूद है जिन से जानेंगे कि इस बार उनका क्य लेकर लेकर तो यहां प्याकर होना चाहिए आपके साबसे प्लाइब बदला के बात करें तो यहां लग रहा है क्या लगा अब लोगों काड़े रखकर होगी मतलब बदला होना चीवास ही है वदला होना चीविफ्टी विफ्टी है जी आपको क्या लगता है क्या होगा है अच्छा बीजेबी कॉंगरेस में बहुत तक्कर चल रही है अगर हम उजयन दक्षिन की बात करें तो मोहन यादव में और ज सरकार से क्या कुछ मुद्धे हैं आपके की इन चीजों पर अमल करना चाहिए कोई भी अगर विधायक बने या अगर हम मद्धि प्रदेश की बात के तो सरकार से क्या आपकी उमीद है अब उमीद तो यह रहती कि मेंगाई कम हो पहली बात हो और जो हो है इधर का दक्षिन में अच्छा दsk्षिन शेत्र से आप आते हैं तो अभी तक क्या-क्या विकास हो चुके हैं यहां पर अभी तक तो बहुत कम विकास हुआẫn इस तरफ ईसम्हिटmed लेकिन विकास होना चाहिए यह बात है क्या कुछ आ अप देख रहे है विकास की आप बात करे तो क्या कुछ इस बार आपको कमल नात इस बार दोई की बहुत कांटे की टककर कह नहीं सकते हैं पीर भी क्या है कि दक्षिन विदयान सबा छेतर से कुछ और कौन जीते मैं रहना चाहे तो यह है कि जो भी जीते इस चेत्र में जनीत में विकास का अदरी कहरे है जिसे यहां के लोगों को कोई सरकारी नल नहीं मिल पाएं हैं, नालियां उपलब्दी नहीं हो पाई ये, आज भी लोग बाग ऐसी जगे में रे रहें, कि चड़ में आना जाना हो रहा है, रोड नहीं बन पाएं, तो ये कारे करा जाएं। काम करें केवल बादे ना करें। इस बाएं मतलब सरकार किसी भी वो फरक नहीं पड़ता है, लेकिन काम जो है वो दिखना चाहिए। क्या लगता है सर आपको इस बार कौन जो है वाजी मार सकता है कि सर पे ताज हो सकता है। तास तो क्या है कि जनता के ओपर है, जनता जनारद नहीं है तो, राजनीती है, वूटकप कड़ बरोड़ बदल कोई बरोसारी है। लेकिन कांग्रेस के पक्ष में सरकार है। जनता बदलाद उचाहरे हैं, जनता बदलाद उचाहरे हैं। वह सकता है कि विधायक बनने के बाद वह जितने बिदावे करें वह पूरा करें। विए हमें बोल्द यह तो फिर वादे कर लेता है फिर बाद में दुसरा के पिर वादे कर लेगे तो आज मैं जवानी से बुड़ा ओ जाता है और बादे कभी होते नहीं फुरे कि गुए अव्य आप सान स्क currently जनता चारी जनत्रां जम्त अंत्रा जी सर क्या लगता है आपको इस बार क्या होगा मैं तो मेडम अपील कर सकता हूं मैं आचा सहीता के दारे में आता हूं सभी जितने वी जो जागरूक नागरिक हैं वो मद्दान केंदर तक पहुंचे और मद्दान अवश्य करें इस महायग्य में अपने अहोती जरूर प्रस् नवंबर को जो वोटिंग होने वाली उसको लेकर आप मद्दान केंदर पर जाएं और जो भी अपने कामकाज है थोड़े टाइम के लिए उसको छोड़ के और मत्दान जरूर करें जिस भी पार्टी को आप चाहते हैं उस पार्टी को जरूर वोट दे क्यूंकि जो वोट ह वो सभी का अधिकार है और किसी को भी अपना अधिकार नहीं भूनना चीज़ के लावा हम मुद्दे पर आते हैं अभी हम यहां पर उज्जयन दक्षिन बदान सबार शेत्र में जहां पर हम लोगों से लोगों की राय जान रहे थे और यह जान रहे थे कि इस बार वो किस चाप्षिन को जो है देख रहे हैं हाला कि लोगों रे काफी अच्छे जवाब दिये हैं काफी लोग जो है परीवर्तन चाहते हैं जनता जो है परीवर्तन चाहती है लेकिन महीं कुछ लोग जो बीजेपी के पक्षमे हैं जो मोहन यादफ के पक्षमे हैं लेकिन महीं कुछ ऐसे भी लोग है जो कॉंग्रेस के पक्षमे हैं तो काटे की टक्कर जो है इस बार देखने को मिल रही है अगर हम स्टेट लेवल के बात करें तो स्टेट लेवल में भी बीजेपी कॉंग्रे क्यामरा पर्सन सच्चन के साथ मैं उशूती आप देख रहे हैं सत्य खबर